हेलो दोस्तों, good morning, good afternoon, good evening सभी बच्चों को राधे राधे, जय श्री कृष्णा बेटा। तो आज हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं जहां आप लोगों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है और ईजिली चीज़ें समझ में भी नहीं आती हैं। तो मैं बात कर रहा हूं ECG के बारे में। किसके बारे में? ECG के बारे में। बहुत ही आसान तरीके से आज आपको ECG के बारे में समझाएंगे कि ECG होता क्या है और इसको कैसे डिटरमाइन करते हैं। चलिए भाई देखते हैं। तो ECG यानी कि ECG क्या होता है? आपका होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। क्या है समझें आसान तरीके से। तो लेट्स we start, है ना, स्टार्ट कर लेते हैं। चलिए भाई, सबसे पहले ECG क्या होता है? तो ECG आपका होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। ECG क्या होता है बेटा? ECG आपका होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी होता है। आइए बात कर लेते हैं कि इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी के अंदर कुछ टर्म आते हैं। सबसे पहले इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी के अंदर क्या आते हैं? कुछ आते हैं टर्म। उन टर्म को समझते हैं। तो उस टर्म में सबसे पहला टर्म है आपका इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ और एक टर्म होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। बहुत ज्यादा बच्चों को कंफ्यूजन होती है कि सर इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ क्या होता है और इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम क्या होता है। दोनों टर्म को बिल्कुल क्लियर करेंगे बच्चों। जो आपका इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ होता है ये एक ECG की मशीन होती है और या इसको कह सकते हैं ये एक कोई इंस्ट्रूमेंट होता है जिसके द्वारा आप ECG कर सकते हैं। ठीक है भाई। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम क्या होता है? तो ये electrical recording of impulse of heart. जो इलेक्ट्रिकल रिकॉर्डिंग होती है इस इलेक्ट्रिकल रिकॉर्डिंग को क्या कहा जाता है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम कहा जाता है। ठीक है भाई। सबसे पहले बहुत बार क्वेश्चन में यह भी आया है कि फादर ऑफ ECG किसको कहा जाता है। फादर ऑफ ECG किसको कहा जाता है? तो मेरे प्यारे बच्चों फादर ऑफ ECG कहा जाता है इंथोवन को, है ना भाई। किसको? इंथोवन को। इसको याद रख लेना। या, या इसको हम इन्वेंटर ऑफ ECG भी कहा जाता है, इनको हम इन्वेंटर ऑफ ECG भी कहते हैं। अब कई बार क्वेश्चन में आपसे यह भी पूछा गया है कि first recording was done by, पहली बार ECG की रिकॉर्डिंग किसने दी थी? तो वो एक आपके डॉक्टर साहब थे जिनका नाम था वॉलर। तो वॉलर साहब ने सबसे पहले ECG की रिकॉर्डिंग दी थी। अब ECG को करते कैसे हैं? तो भैया स्टैंडर्ड ECG को करने के लिए, स्टैंडर्ड ECG को करने के लिए हम लोग तीन लीड का यूज करते हैं। कितनी लीड? तीन लीड का यूज करते हैं। तीन लीड में दो लीड को लगाते हैं बोथ रिस्ट में, दो लीड को लगाते हैं बोथ रिस्ट में और एक लीड को लगाते हैं लेफ्ट एंकल में। एक लीड को कहां लगाते हैं? लेफ्ट एंकल में। ये वाले डाटा को आप लोग याद रख लेना। तीन लीड लेते हैं टोटल, जिसमें दो लीड को लगाते हैं प्रत्येक, प्रत्येक किसमें बेटा? रिस्ट में, और एक लगाते हैं लेफ्ट एंकल में। इतनी बात हुई, ठीक है भाई। अब बात कर लेते हैं आगे की तरफ।
अब आगे की तरफ बात कर लेते हैं, उससे पहले ये आपका एक ECG का डायग्राम है, ECG का स्ट्रक्चर है, ये है आपका ECG का स्ट्रक्चर, ठीक है भाई। ये देखो, ये है आपका ECG का स्ट्रक्चर जिसमें कुछ लेटर दिए हुए हैं। कौन-कौन से लेटर दिए हुए हैं? पी लेटर दिया हुआ है, क्यू लेटर दिया हुआ है, आर लेटर दिया हुआ है, एस लेटर दिया हुआ और टी लेटर। ये पाँच लेटर के द्वारा आपकी जो ECG है उसको स्टिमुलेट किया जाता है, दर्शाया जाता है। पाँच लीड के द्वारा इसको दिखाया जाता है, ठीक है भाई, पाँच लेटर के द्वारा P Q R S T, ठीक है भाई। चलिए अब बात कर लेते हैं पी आर इंटरवल क्या होता है। पी से लेकर जो आर तक का इंटरवल है, इस इंटरवल को क्या कहते हैं? तो time between beginning of A, beginning of A का मतलब क्या होता है? आर्ट्रियल सिस्टोल। ए का मतलब यहां पे क्या है? आर्ट्रियल सिस्टोल है, atrial systole to beginning of ventricular systole, यानी कि जो पी से लेकर आर तक का जो समय है, पी से लेकर आर तक का जो समय है वो समय दर्शाता है बिगिनिंग ऑफ आर्ट्रियल सिस्टोल से लेकर बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल तक का जो समय है वो पी आर के द्वारा दर्शाया जाता है। Time for impulse to reach from S A node to ventricles, है ना भाई। तो टाइम ये क्या कहता है, जो पी आर इंटरवल होता है ये टाइम होता है जो इंपल्स आपका पहुंचता है एस ए नोड से कहां के लिए, वेंट्रिकल्स के लिए पहुंचता है, इसको पी आर इंटरवल के द्वारा दर्शाया जाता है। चलिए भाई अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। आगे की तरफ बढ़ते हैं तो आगे की तरफ बढ़ने में आपकी कुछ वेव्स आती हैं, तो उन वेव्स को देख लेते हैं। वेव्स आती हैं, उन वेव्स को देख लेते हैं। तो एक आती है आपकी पॉजिटिव वेव्स और एक आती है आपकी निगेटिव वेव्स। इसके बारे में आपको पहले कभी नहीं पता होगा शायद, अगर पता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि पॉजिटिव वेव्स क्या होती हैं और निगेटिव वेव्स क्या होती हैं। पॉजिटिव वेव्स के अंदर आती है आपकी पी आर टी और, अ, निगेटिव वेव्स के अंदर आती है आपकी क्यू और एस, ठीक है भाई। चलिए अब बात कर लेते हैं आगे की तरफ। अब ये जो आपकी वेव्स आती है ये कुछ इस तरीके से आपका डायग्राम होता है ECG का, ये कुछ डायग्राम होता है आपका ECG का, ये कुछ डायग्राम होता है, ठीक है भाई। चलिए, जिसमें पी वेव क्या होती है, जिसमें क्यू आर एस वेव क्या होती है और जिसमें टी वेव क्या होती है, इस तरीके से आपका इस डायग्राम को रिप्रेजेंट किया जाता है। चलिए भाई, पी वेव क्या करती है, तो पी वेव आपको, पी वेव क्या करती है बच्चों, हाँ पी वेव क्या करती है भाई, तो पी वेव इंडिकेट करती है आर्टेरियल सिस्टोल को और आर्टेरियल कॉन्ट्रैक्शन को और आर्टेरियल डिपोलराइजेशन को, जिसका समय कितना होता है पॉइंट वन सेकेंड का। इसके बाद अगर हम बात करें, इसके बाद अगर हम बात करें तो जो आपका क्यू आर एस है ये क्या इंडिकेट करती है, तो क्यू आर एस इंडिकेट करती है वेंट्रिकुलर सिस्टोल को और कॉन्ट्रैक्शन और डिपोलराइजेशन को। अगर हम बात करें टी वेव की, तो टी वेव क्या करती है, तो हमारा टी वेव करता है इंडिकेट वेंट्रिकुलर डायस्टोल और रिलैक्सेशन और रिपोलराइजेशन, जिसका समय कितना होता है पॉइंट फाइव सेकेंड। चलिए भाई, अब बात कर लेते हैं डिसऑर्डर ऑफ ECG का। ECG के क्या-क्या डिसऑर्डर होते हैं। तो सबसे पहले अगर हम डिसऑर्डर की बात करें तो डिसऑर्डर में आता है हमारा पी वेव। अगर पी वेव इनलार्ज्ड हो गया, ज्यादा हो गया, तो इनलार्जमेंट किसका हो जाता है? ये एट्रिया का इनलार्जमेंट माना जाता है। किसका बच्चों? ये आपका एट्रिया का इनलार्जमेंट माना जाता है, इनलार्जमेंट ऑफ एट्रिया, जिसको क्या बोलते हैं? एट्रियोमेगैली कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जिसको एट्रियोमेगैली कहा जाता है। अगर इन्वर्टेड पी वेव आ गई, अगर उल्टी पी वेव आ गई तो इसको यू वेव के नाम से जानते हैं, और ये डिफेक्शन किसका होता है? एस नोड का डिफेक्ट माना जाता है इसको। अगर पी वेव उल्टी बन गई, पी वेव उल्टी बन गई तो इसको यू वेव कहा जाता है, और इसका डिफेक्ट कहां देखा जाता है? एस नोड में कमी देखने को बताता है। ठीक है सर, इतनी बात समझ में आ गई। चलिए भाई, अब बात कर लेते हैं डिसऑर्डर ऑफ क्यूआरएस वेव की। डिसऑर्डर ऑफ क्यूआरएस वेव का क्या डिसऑर्डर होता है भाई? चलिए, तो डिसऑर्डर ऑफ क्यूआरएस वेव को देखेंगे। अगर इनलार्ज आर वेव हो जाती है, अगर आर वेव आपकी इनलार्ज हो जाती है तो इसमें इनलार्ज वेंट्रिकल्स माना जाता है, यानी कि आपका जो वेंट्रिकल्स है ये कैसा हो गया? इनलार्ज हो गया। अगर आपका क्यू वेव इनलार्ज हो गई तो इसको मायोकार्डियल इंफार्क्शन कहा जाता है, यानी कि हार्ट अटैक कहा जाता है। क्या बोलते हैं? हार्ट अटैक कहा जाता है। ठीक है भाई, इतनी बात आपको समझ में आई, बहुत बढ़िया। अब हम बात कर लेते हैं, अब हम बात कर लेते हैं डिसऑर्डर ऑफ टी वेव की। टी वेव का डिसऑर्डर देख लेते हैं भाई। अगर टी, अ, वेव में डिसऑर्डर ऑफ टी वेव में देखा जाए तो अगर आपका टी वेव फ्लैट हो गया तो इनसफिशियंट टू हार्ट, यानी कि आपका जो हार्ट है वो इनसफिशियंट ऑक्सीजन को पास नहीं कर रहा है। या इन्वर्टेड टी वेव हो गई, उल्टा टी वेव हो गई तो मायोकार्डियल इस्चीमिया जैसी कंडीशन देखने को मिलती है। क्या? मायोकार्डियल इस्चीमिया जैसी कंडीशन देखने को मिलती है। चलिए भाई, है ना, तो इस तरीके से ये हमारा ECG वाला टॉपिक खत्म हुआ। आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि कैसा लगा आपको ECG और कितना समझ में आया आपको ECG, और ECG जो होता है ये आपकी हृदय की साइकिल होती है। अगर आपको पसंद आई है तो एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Thank you so much all students.